नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब। मैं आपका दोस्त डॉक्टर आशीष और आज के इस वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज का ये मेरा वीडियो खास उन लोगों के लिए है जिनका पेट खराब रहता है, खाना ठीक से हजम नहीं होता, बदहजमी बनी रहती है, पेट फूल जाता है, पेट साफ नहीं होता, एसिडिटी बनती है। अगर आपका हाजमा दुरुस्त नहीं है, आपका पेट ठीक से साफ नहीं होता है, तो ये सौ से भी ज़्यादा बीमारियों को खुला निमंत्रण है। दोस्तों, इंडिया में लगभग 25% पॉपुलेशन ऐसी है जो पेट की किसी ना किसी बीमारी से ग्रसित है, फिर चाहे वो एसिडिटी है, चाहे वो गैस है, बदहजमी है या कब्ज है। दोस्तों, कॉन्स्टिपेशन के लिए, कब्ज के लिए तो मार्केट में बहुत सारे प्रोडक्ट आज उपलब्ध हैं। बहुत सारे चूर्ण आपको मिल जाएंगे, बहुत सारी लैक्सेटिव टैबलेट आपको मिल जाएगी। यूट्यूब पर भी आपको तरह तरह के घरेलू नुस्खे मिल जाएंगे जो ये दावा करते हैं कि इसको खाने से, इसकी सुबह सुबह फंकी लेने से आपका पेट साफ हो जाएगा, आपको गैस नहीं बनेगी, एसिडिटी नहीं होगी। लेकिन दोस्तों, ये सभी दवाइयाँ और ये सभी घरेलू नुस्खे वक्ती तौर पर आदमी को असर करते हैं, लेकिन ये बिल्कुल भी परमानेंट इलाज नहीं है। अगर आप अपने पेट को जबरदस्ती साफ कर रहे हैं, लैक्सेटिव लेकर पेट को साफ कर रहे हैं, तो इसके आपके पेट को बहुत भारी साइड इफेक्ट उठाने पड़ सकते हैं। इनके बारे में वीडियो में बात करूंगा। दोस्तों, अगर हम अपनी इस पेट की समस्या को लेकर अंग्रेजी डॉक्टर के पास जाते हैं तो उनके द्वारा चलाई गई एंटी एसिड और लैक्सेटिव दवाइयां एकदम से तो अच्छा काम करती हैं, लेकिन इन दवाइयों की सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है दोस्तों कि इनकी हैबिट हो जाती है, इनकी लत लग जाती है। जब आप इन दवाइयों को खाओगे तो आपका पेट साफ होगा, अगर नहीं खाओगे तो पेट बिल्कुल भी साफ नहीं होगा। दूसरा, जब आप इन लैक्सेटिव को लगातार लोगे तो कुछ महीनों तक लेने के बाद में ये अपना काम करना बंद कर देंगी। उसके बाद आपको इनसे बड़ा लैक्सेटिव लेना पड़ेगा, यानी इसकी हाई पोटेंसी लेनी पड़ेगी। दोस्तों, लैक्सेटिव की जब हम हाई पोटेंसी लेते हैं, मैं अंग्रेजी दवाई की बात कर रहा हूं, जब हम इनको हाई एमजी में लेते हैं तो इनसे हमारी आंतों पर बहुत बुरा असर पड़ता है। आंतें अंदर से खुश्क हो जाती हैं, आंतों की नमी खो जाती है, आंतों की मूवमेंट में कमी आ जाती है। तो इस प्रकार हमारी आंतों में मल को बाहर धकेलने की शक्ति खत्म हो जाती है। इससे हमें परमानेंट कब्ज की समस्या हो सकती है। मैंने कब्ज के बहुत सारे लोग तो ऐसे देखे हैं जिन्हें अपने हाथ से, अपने उंगली से कब्ज को मैकेनिकली रिमूव करना पड़ता है, या बहुत सारे पेशेंट ऐसे हैं जिनको एनिमल लिए बिना उनको लैट्रीन ही नहीं आती। तो आज के अपने इस वीडियो में मैं पेट की तीनों समस्याओं के परमानेंट समाधान के बारे में बात करूंगा। पहली समस्या एसिडिटी, दूसरी समस्या गैस और बदहजमी, और तीसरी समस्या कॉन्स्टिपेशन। आज मैं आपको एक ऐसा होम्योपैथिक कॉम्बिनेशन बताऊंगा, जिसको आप अपने आप खुद घर पर ही बना सकते हैं। इस कॉम्बिनेशन की कुछ खूबी मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहली खूबी, ये पूरी तरह से होम्योपैथिक मेडिसिन है। दूसरा, इनका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होगा। तीसरा, इनकी आपको कभी भी आदत नहीं पड़ेगी। चौथा, ये सामान्य लैक्सेटिव नहीं है कि आपने दवाई ले ली और आपका पेट साफ हो गया। ये आपकी बीमारी की जड़ पर काम करेंगी, यानी कि जब आप दवाई लोगे तब भी आपको आराम करेंगी और जब आप इन्हें लंबे समय तक लोगे तो आपकी बीमारी के कारण को खत्म करके आपकी बीमारी को हमेशा के लिए ठीक करेंगी। तो इस कॉम्बिनेशन को बनाने के लिए आपको छह होम्योपैथिक दवाइयां थर्टी पोटेंसी में होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर से लानी है। अगर आपको ये दवाइयाँ दस एम एल में मिल जाती हैं तो बहुत अच्छा है, नहीं तो आप इसकी पूरी पैकिंग ले लेना। पूरी पैकिंग एस बी एल कंपनी की आपको एक शीशी साठ रुपये में मिल जाएगी, जो तीस एम एल की होती है। तो पहला जो डाइल्यूशन आपको लाना है इसका नाम है हाइड्रेस्टिस थर्टी। दूसरी दवाई जो आपको लानी है रेफाइना सटाइवा थर्टी। तीसरी दवाई है एसाफटेडा थर्टी। चौथी दवाई है नक्स वोमिका थर्टी। पांचवी दवाई है लाइकोपोडियम थर्टी और छठी नंबर की दवाई है कार्बोवेज थर्टी। दोस्तों, आप ये छह दवाइयां बराबर मात्रा में होम्योपैथिक स्टोर से ले आइए। या तो वो आपको 10-10 एम एल छोटी शीशी में डाल के दे देगा, नहीं तो आप 30 एम एल की ये शीशियां ला सकते हैं। ये तो आपके घर पे बहुत काम आने वाली है। अगर आपके घर में रात में किसी को पेट में दर्द हो जाए, बच्चे को दर्द हो जाए, तो दो बूंद उसके मुंह में डाल दीजिए, उसका दर्द बिल्कुल ठीक हो जाएगा। यानी कि ये कॉम्बिनेशन आप बच्चे को भी दे सकते हैं, महिला को भी दे सकते हैं, बुजुर्गों को भी दे सकते हैं। पेट की किसी भी समस्या में आप इस कॉम्बिनेशन का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मैं आपको कॉम्बिनेशन बनाने का तरीका बता रहा था। आप ये दवाइयाँ बराबर मात्रा में ले आइए, एक बड़ी शीशी लीजिए। कांच की शीशी लोगे तो बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि कांच की शीशी में लंबे समय तक दवाइयाँ सुरक्षित रहती हैं। उस बड़ी शीशी में इन छह दवाइयों को बराबर मात्रा में डाल लीजिए और इसे अच्छे से एक बार बहुत जोर जोर से हिला लीजिए ताकि ये पूरी तरह से मिक्स हो जाए। उसके बाद इस कॉम्बिनेशन की 10-10 बूंदें दिन में तीन बार आपको लेनी है। अगर बच्चे को देना चाहते हैं तो बच्चे को दो से तीन बूंद आप दे सकते हैं। ये कॉम्बिनेशन मैंने स्पेशल 40 प्लस वालों को टारगेट करके बनाया है। तो जो 40 प्लस वाले हैं, चाहे उनकी उम्र 50 वर्ष है, चाहे उनकी उम्र 60 वर्ष है, उनके लिए तो बहुत बेहतरीन काम करेगा। लेकिन इसे जवान भी ले सकते हैं, महिला भी ले सकती हैं, बच्चे भी ले सकते हैं, उनके लिए भी अच्छा है। तो दोस्तों, इस कॉम्बिनेशन को आप दो तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं। एक तो आप इसे इमरजेंसी दवा के तौर पे भी इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी कि आपको अभी-अभी इंडाइजेशन फील हो रहा है, आप इसकी 10 बूंद ले लीजिए, आपका पेट हल्का हो जाएगा। अभी-अभी आपको गैस बन गई है, आप इसकी 10 बूंद ले लीजिए, आपका पेट हल्का हो जाएगा। आपको कब्ज महसूस हो रही है तो इसकी 10 से 15 बूंद रात को सोते समय ले लीजिए, सुबह आपका पेट खुलकर साफ हो जाएगा। और दूसरा, आप इसे लगातार भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको लगातार एक से दो महीने तक इस्तेमाल करने से आपकी पेट की प्रॉब्लम पर यह जड़ से वार करता है और लगातार लेने से पेट की प्रॉब्लम जड़ से खत्म हो जाती हैं। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे पिछले वीडियो आप देख सकते हैं, जिसमें मैंने शुगर के लिए, कोलेस्ट्रॉल के लिए, पुरुषों की कमजोरी के लिए, बहुत सारे वीडियो बनाए हैं, जिसमें मैंने होम्योपैथी की बहुत अच्छी अच्छी दवाइयों के बारे में बताया है। आप मेरे वो वीडियो देख सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो लाइक ज़रूर करें और अगर आपके किसी साथी को मेरे वीडियो की ज़रूरत है तो आप उसे शेयर भी कर सकते हैं। तो आज का ये वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। मिलेंगे कल फिर एक नई वीडियो में। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। आपको मेरा नमस्कार।